आज के ट्रेडिंग सेशन में टोटली मार्केट साइडवेज देखने को मिला एक ह्यूज गैप अप ओपनिंग के बाद, जहां पर हमको Banknifty 500 पॉइंट और Nifty करीबन 200 पॉइंट के आसपास हमको गैप अप देखने को मिला। Let me just open the Nifty chart. और उसके बाद अगर आप देखोगे इंस्टेंटली इंस्टेंटली मार्केट अपना नीचे की तरफ आया, लेकिन फिर भी इसने अपना गैप फिल नहीं किया। बस मैं यही चाह रहा था कि मार्केट अपना गैप फिल कर दे। हालांकि Banknifty की मैं बात करूं, इसने अपना गैप को फिल कर दिया था, Nifty ने गैप को फिल नहीं किया, थोड़े से कुछ पॉइंट से इसने इसको छोड़ दिया। उसके बाद मार्केट ऊपर आया और पूरा दिन भर मार्केट साइडवेज टू बुलिश तर साइडवेज टू बुलिश रहा पूरा दिन भर। और इसने फिर अपना जो आज का हाई था उसको भी ब्रेक किया। और क्लोजिंग अगर आप देखोगे तो बिल्कुल डोजी बनी होगी। अगर मैं डेली टाइम फ्रेम ओपन करूं, डोजी भी नहीं होगी, एक पतली सी डंडी होगी बीच में। देखता देखो अभी आपको देखने को मिलेगा, ये देखो एग्जैक्टली, क्योंकि मार्केट क्या हुआ था, जहां पर ओपन हुआ था, जिस पॉइंट पे मार्केट ओपन हुआ था उसी पॉइंट पे मार्केट क्लोज हुआ है आज के दिन पे। इसीलिए आपको इस तरीके के कैंडलस्टिक पैटर्न देखने को मिलते हैं। अगर मैं यहाँ पर देखूं तो इसका जो ओपन था आज का वो था 22,336 और जो क्लोज है वो है 22,336। अगर आप यहाँ पर देखोगे इस पॉइंट पे जाके ओपन एंड क्लोज, तो यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपको देखने को मिलेगा वही पॉइंट पे ओपन भी हुआ, वही पॉइंट पे क्लोज हुआ, इसीलिए इस टाइप की कैंडलस्टिक पैटर्न देखने को मिली है। लेकिन ये इंडिकेट क्या करती है, ये कैंडलस्टिक पैटर्न अगर हम डेली टाइम फ्रेम पर समझें, ये इंडिकेट ये करती है कि मार्केट में गैप अप ओपनिंग हुई। जाहिर सी बात है मार्केट में सेलिंग आनी थी, मार्केट में सेलिंग भी आई, लेकिन वो सेलिंग को थ्रो अप करके मार्केट ऊपर की तरफ लेके गया और ऊपर क्लोजिंग दी है। बस बेस्ट पार्ट ये हो जाता अगर मार्केट अपने गैप को फिल कर देता तो हमारा नीचे डाउन साइड का जो है एक माइंड में एक वो होता है ना, एक कंसेप्शन होता है कि भाई नीचे आएगा मार्केट, नीचे आएगा मार्केट, तो वो दूर हो जाता। लेकिन अभी वो बना रहेगा। क्यों बना रहेगा मैं भी आपको छोटे टाइम फ्रेम पर दिखाता हूँ, डोंट वरी। सो हम चलते हैं अभी छोटे टाइम फ्रेम पर, यानी कि ये आ गए पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो अभी हमारे माइंड में ये चलता रहेगा कि यार अभी नहीं तो हो सकता है कल परसों नरसों किसी न किसी दिन अपने गैप को फिल करने आएगा। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर ये फिल कर देता ना तो फिर हमारा डाउन साइड का खत्म हो जाता कि भाई चलो अब हो गया, अब मार्केट ऊपर जाएगा। बट ये इसको फिल करने आएगा, कल आए परसों आए नरसों आए, कब आएगा वो देखना होगा हमें। अभी फिलहाल करते हैं कल के ट्रेडिंग सेशन में मार्केट किस तरीके से ट्रेड करता हूँ हमें दिखाई पड़ सकता है। हम समझते हैं इसको बड़े टाइम फ्रेम पर, यानी फोर आवर के टाइम फ्रेम पर। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि Nifty हो, Banknifty हो या फिर Nifty हो, ये तीनों इंडेक्स क्या करते हैं, अपने चैनल पैटर्न के बीच में ट्रेड कर रहे हैं। ये चीज़ आपने नोटिस नहीं करी होगी, मैं ना जाने एक बारी नहीं कितनी बारी बता चुका हूँ। ये इंडेक्स जब ऊपर की साइड का मोमेंटम आता है तो इस तरीके, मतलब मार्केट जब एक बुलिश ट्रेंड में होता है तो ये ऊपर का अपर चैनल बना के ट्रेड करते हैं इस तरीके से, और जब मार्केट एक बियरिश ट्रेंड में होता है तो फिर ये इंडेक्स कुछ इस तरीके से ट्रेड करता है डाउन साइड के ट्रेंड में। ऐसे नहीं गिरता है मार्केट शार्प या मार्केट, या फिर ऐसे नहीं बढ़ता है शार्प तरीके से ऊपर की तरफ। अगर यहाँ पर हमको देखने को मिल रहा है कि मार्केट क्या किया, अपने जो लोअर ट्रेंड लाइन का जो ये जो चैनल पैटर्न का लोअर ट्रेंड लाइन था इस पर मार्केट ने सपोर्ट लिया और यहाँ से कंटिन्यूसली मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है।
एक छोटा सा हर्डल है, हम बड़े टाइम फ्रेम पर देख रहे हैं, फोर आवर के टाइम फ्रेम पर मार्केट के पास एक छोटा सा हर्डल हमको देखने को मिल रहा है। अगर आप देखोगे सो मार्केट ने इस जगह पर काफ़ी टाइम स्पेंड किया था, काफ़ी सपोर्ट लिया था, फिर मार्केट ने इस जगह पर काफ़ी सपोर्ट लिया था, मार्केट ने इस जगह पर रेजिस्टेंस लिया है और आज भी एग्जैक्टली यहीं पर मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया और इसके ऊपर क्लोजिंग नहीं दे पाया है। लेवल कौन सा है? लेवल है वो आपका बाईस हज़ार तीन सौ पचास का, twenty two thousand three hundred fifty. ये लेवल को अगर Nifty ऊपर के लिए निकालता है तो फिर हमारे पास एक काफ़ी बड़ी रेंज खुल जाती है, करीबन करीबन डेढ़ सौ पॉइंट की, वन हंड्रेड फिफ्टी पॉइंट की। हम मार्केट को बाईस पाँच सौ तक, पाँच सौ की तरफ जाता हुआ देख सकते हैं। तो ये हमने समझा बड़े टाइम फ्रेम पर। अब आते हैं कि भाई अगर ये सारी कंडीशन मीट होती हैं, सारे सिनेरियोज मीट होते हैं, तो कैसे हम ट्रेड करके चलने वाले हैं। सो लेवल्स को नोट डाउन करिए। जैसे कि मैंने कहा ये छोटा सा गैप मार्केट में पेंडिंग है, मार्केट इसको फिल करने आएगा। कब आएगा ये हमें नहीं पता, क्योंकि मार्केट का मूड है भाई यहाँ से कल एक और गैप अप दे दे, है ना, और नहीं आए नीचे, फिर परसों आए या हो सकता है उसके एक हफ्ते बाद आए। लेकिन हमको लेवल अपने माइंड में रखना है अगर, क्योंकि मार्केट अभी क्या कर रहा है, इस गैप जो गैप पेंडिंग पड़ा हुआ है इसके नज़दीक है, तो ये लेवल को हमें ज़रूर मेंशन करना चाहिए। और यह है twenty two thousand one hundred eighty, बाईस हज़ार एक सौ अस्सी के आसपास कहीं मार्केट अगर कल सुबह हमको एक छोटा मोटा गैप डाउन दिखा देता है, लेट सपोज, या मार्केट एक छोटी मोटी गैप डाउन ओपनिंग देता है या शार्प कट देता है और यहाँ पर कहीं डिप लगाता है, तो ये लेवल प्योर हमारे लिए as a dip buying level की तरह काम कर सकता है, twenty two thousand one eighty. Okay, पहला लेवल हमारा ये हो गया। दूसरा लेवल हमारा जो बाइंग साइड के लिए दोस्तों होने वाला है वो होगा twenty two thousand three hundred eighty. जब मार्केट इस लेवल के ऊपर निकलेगा, या फिर आप ये समझ के चल लो कि twenty two thousand four hundred, twenty two thousand four hundred ले लो या twenty two thousand three three eighty ले लो, लेकिन इस लेवल का ब्रेक आउट देने के लिए एक कंडीशन हमने रखी हुई है। मार्केट जब नौ बज के पैंतीस मिनट के बाद ऊपर जाएगा तभी हमको बाय करना है। अगर नौ बज के पैंतीस मिनट से पहले मार्केट इस लेवल के ऊपर निकलता है तो हमको बाय नहीं करना है। कई लोग पूछेंगे इसके पीछे का लॉजिक क्या है। इसके पीछे का लॉजिक सिंपल सा होता है। मार्केट जब भी नौ पैंतीस से पहले एक ब्रेकआउट देता है, मोस्ट ऑफ द टाइम वो फेल हो जाता है, मोस्ट ऑफ द टाइम वो ब्रेकआउट फेल हो जाता है, मार्केट नीचे आ जाता है। नाइन थर्टी फाइव के बाद जब मार्केट जाता है तो हमको एक थोड़ा सा कंफर्मेशन, तो कुछ कंफर्मेशन नाम की तो कोई चीज़ मार्केट में होती नहीं है, लेकिन हमारे पास थोड़ा एक एज रहती है। मार्केट अपना जो ऊपर के अप एंड डाउन मूव्स रहते हैं उनको थोड़ा सा मतलब मार्केट साइलेंट हो जाता है, तो तब हम बाय करेंगे जब मार्केट नाइन थर्टी फाइव के बाद इन लेवल के ऊपर निकलता है। तो दो बाइंग लेवल रह गए। अब हमारे पास आता है एक सेलिंग लेवल और वो है twenty two thousand two hundred eighty. अब आपने देखा होगा आज का बाइंग जो लेवल थे सारे एंड में 80 पे ख़त्म होके आ रहे हैं, लेकिन लेवल ही ऐसा 80 तो करेंगे अभी। Twenty two thousand two hundred eighty निकल कर आता है कहीं आपके इधर के आसपास। अब देखो आप थोड़ा सा लॉजिक लगाइए कि मार्केट मान लो यहाँ कहीं ओपन होता है, हम इमीडिएटली सेल नहीं कर सकते, इमीडिएटली बाई नहीं कर सकते। हमें मार्केट को देखना होगा कि क्या 380 को ऊपर के लिए निकाल रहा है। अगर 380 को ऊपर के लिए निकाल रहा है तो हम बाय करेंगे, या फिर मार्केट 280 को अगर ऊपर के टू एट्टी को नीचे के लिए निकाल रहा है तो हम सेल करेंगे। फिर हमारे पास ऐसा नहीं कि एकदम से सपोर्ट आ जा रहा है, मार्केट के पास थोड़ा सा देखो कितना रूम यहाँ पर पेंडिंग पड़ा हुआ है, मार्केट नीचे आएगा तो हमको एक एक टाइम मिलेगा, यानी कि Profit बुक करें ना करें सोचने का टाइम मिलेगा। ऊपर नहीं जाता है तो टाइम मिलेगा सोचने का। इमीडिएटली कुछ लेवल्स एकदम पास में नहीं है, समझ रहे हो ना बात को मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो 22,280 सेलिंग लेवल इसलिए काम कर सकते हैं क्योंकि इसके पास नीचे स्पेस पड़ा हुआ है। एक ही सेलिंग लेवल है Nifty में, अनदर कोई सेलिंग लेवल नहीं है। Banknifty की बात करते हैं, Nifty में काफ़ी टाइम स्पेंड हमने कर लिया है, तो डेली टाइम फ्रेम पर देखते हैं पहले Banknifty को। जैसे कि आप सभी लोगों को पता है, मैं कई बार ही बता चुका हूँ, हर दिन की Market Analysis में यही बता रहा हूँ कि मार्केट अभी अप ट्रेंड में होता है तो चैनल पैटर्न बना के ऊपर के लिए जाता है, और जब बियरिश ट्रेंड में होता है तो मार्केट बियरिश चैनल पैटर्न बना के नीचे की तरफ फिसलता है। तो अभी क्या है, ये बुलिश ट्रेंड में है, इसने अपनी लोअर ट्रेंड लाइन के आसपास तो नहीं आया, बट ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इसने टच करी है और यहाँ से एक रिवर्सल ऊपर के लिए अभी बीच में है। तो पहले ये क्या करेगा, पहले अपनी अपर ट्रेंड लाइन पे जाएगा, फिर ये यहाँ से इधर ऐसे करके फिर फिर इस तरीके लाइक this, इस तरीके से मार्केट काम करता है। तो अभी आपने बड़ा टाइम फ्रेम तो समझ लिया, अब चलते हैं छोटे टाइम फ्रेम पर, यानी कि वन आवर के टाइम फ्रेम पर पहले थोड़ा सा समझते हैं। समझने के लिए वैसे कुछ है नहीं, लेवल्स हमारे सामने देखा ही पड़ रहे हैं सारे के सारे। आज bank Nifty completely side sideways था, पूरा साइलेंट था, कोई मोमेंटम आया नहीं Banknifty में। अभी देखते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर, ठीक है। अभी आप यहाँ पर देखोगे तो market kind of kind of exactly नहीं है, लेकिन अगर आप देखोगे तो ये बन रहा है आपका inverse head and shoulders pattern, ठीक है। कंप्लीट मेरे को ड्राइंग मेरी अच्छी नहीं है तो आप देख सकते हो ये बन रहा है आपका एक inverse head and shoulders pattern bank Nifty में। इसकी नेक लाइन अब आप यहाँ बीच में नहीं ले सकते, इसकी नेक लाइन को आप ये वाली कंसिडर करोगे। अभी लेवल्स के हिसाब से देखें, हम यहाँ पर कोई पैटर्न काम नहीं करने, पैटर्न पे काम नहीं करने वाले, हम लेवल्स टू लेवल्स काम करने वाले हैं। अगर Banknifty कल के ट्रेडिंग सेशन की मैं बात कर रहा हूँ 47,750, जो कि आपका निकल कर आता है ये वाला लेवल, तो इस लेवल के आसपास कहीं Banknifty हमें एक डिप लगाता हुआ दिखाई पड़ सकता है, सपोर्ट लेता हुआ दिखाई पड़ता है, तो हम बाय करेंगे और ये हमारे लिए एक बेस्ट वैल्यू बाइंग लेवल हो सकता है। मैं बात कर रहा हूँ Banknifty की। बट अगर ये सीधा ऊपर के लिए निकलता है तो हम इसको अवॉइड करेंगे। फिर मैं आपको कहाँ पर अपडेट करूँगा, फिर मैं आपको अपडेट करूँगा टेलीग्राम पर, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। एवरी डे मैं आपको सारे लेवल्स वहाँ पर अपडेट कर देता हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट, और लर्निंग होती है उनमें, बहुत सारी लर्निंग होती है। लेकिन अगर मार्केट यहाँ पर क्या करता है, सीधे ऊपर निकलता है तो हमको बाय नहीं करना है। मैंने कहा ना उसके लिए फिर मैं आपको टेलीग्राम पर अपडेट करूंगा। लेकिन अगर मार्केट यहाँ पर आता है 47,750 तो बाय करेंगे। तो ये तो रहा बाइंग लेवल। अगर मैं सेलिंग लेवल की बात करता हूँ दोस्तों Banknifty में, तो आपके सामने दो दो सेलिंग लेवल निकल कर आ रहे हैं। जो पहला लेवल है वो है 47,650 का ब्रेकडाउन, यानी कि मार्केट 650 मान लो <clears throat> या 600 भी मान लो, ठीक है, 600, 47,600 या 650। मार्केट क्या कर रहा है, अपने इस पैटर्न का फेलियर कर रहा है, फेल हो रहा है, यानी कि सपोर्ट के नीचे आ रहा है, सपोर्ट को तोड़ रहा है, तो फिर हम इस लेवल के नीचे सेलिंग करके भी चल सकते हैं। एक अनदर सेलिंग लेवल है, काफ़ी ऊपर है, बट आपको बताना जरूरी है, वो है जो कि आप सबको दिख रहा है, मार्केट ने प्रीवियसली इस लेवल पर काफ़ी ज़्यादा रेजिस्टेंस सपोर्ट लिया हुआ है, तो ये हमारे लिए एक एज अ रेजिस्टेंस की तरह काम कर सकता है। सपोज अगर मार्केट यहाँ पर इस लेवल पर गैप अप ओपनिंग दे दे तो ये हमारे लिए एक बहुत ही अच्छा सेलिंग लेवल बन सकता है Banknifty में। Got it. ये हमारा टेलीग्राम चैनल है Market Trader ऑफिशियल नाम से, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यहाँ पर मैं सारे लेवल्स आपको अपडेट करता हूँ, कोई फालतू के मैसेज नहीं आते, जैसे दिन के दो तीन मैसेज, चार पांच मैसेज, पता नहीं क्या क्या, ये ले लो वो ले लो, फलाना फलाना, कुछ काम करता नहीं। आप लोग आप लोग अच्छे से जानते हो, भली भांति जानते हो, कुछ न काम नहीं करता है। अगर एक चीज़ अगर आप पोस्ट कर रहे हो और उसमें अगर इन्फॉर्मेशन है, नॉलेज है, तो वो सफिशियंट होती है आप लोगों के लिए। सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस और levels buy sell, buy sell की तो कभी रिकमेंडेशन मैं दूंगा नहीं आप लोगों को, लेकिन एक आइडिया ओवरव्यू लेने के लिए तो वो आपको बहुत हेल्प करता है ये Nifty, Banknifty और फिन Nifty. और इन तीनों इंडेक्स के बाहर जाने के लिए मैंने आपको मना किया है। लास्ट वीक अगर आपको याद होगा कि लास्ट हफ्ते में लोगों ने अपनी पूरे अकाउंट खाली कर दिए, किस वजह से? उसमें ट्रेड कर रहे थे सेंसेक्स में, मिड कैप Nifty में, और एक स्पाइक में सबके अकाउंट खाली हो गए। तो कभी ऐसे इंडेक्स में ट्रेड ना किया करो जो आपके बैक टेस्ट इंडेक्स है उनमें ट्रेड किया करो। बात करते हैं फिन Nifty की। फिन Nifty के बारे में देखते हैं। सेम चार्ट जो मैं आपको बता रहा था Banknifty का, वही चार्ट आपको फिन Nifty में भी देखने को मिलेगा, बिल्कुल एग्जैक्टली। इसकी नेक लाइन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। ब्रेकआउट बाइंग मैंने Banknifty में मना किया है, लेकिन फिन Nifty में ये वैलिड है। तो अगर Banknifty में मान लीजिए 21,400 के ऊपर ये निकलता है, ये ब्रेकआउट देता है और 935 के बाद देता है, तो हम यहाँ पर बाइंग साइड के लिए अपना ट्रेड देख सकते हैं 21,400 के ऊपर 935 के बाद, उससे पहले नहीं। ओके, जो दूसरा बाइंग लेवल होगा आप सभी लोग जानते हैं वो होने वाला है आपको 21,200 का, यानी कि ये वाला सपोर्ट लेवल जहां पर मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया है कई बारी और फिर सपोर्ट भी लिया है, तो ये आपके लिए as a support dip buying level काम करने वाला है। सेलिंग लेवल की मैं बात करता हूं तो एक ही सेलिंग लेवल निकल कर आता है और वो है ब्रेकडाउन वाला 21,180, यानी कि मान लो bank Nifty gap down open हो गया या फ्लैट ओपन हो गया और उसके बाद मार्केट ने 21,180 यानी कि ये सपोर्ट को तोड़ दिया, तो फिर हमारे पास काफ़ी अच्छा खासा रूम पड़ा हुआ है नीचे के लिए सेलिंग करने के लिए, तो ये हमारे लिए एज अ सेलिंग लेवल की तरह काम कर सकता है। रजिस्टेंस में कोई सेलिंग नहीं करनी है। दोस्तों ये रही Nifty, Banknifty और फिन Nifty के Analysis. मैं वीडियो के बीच में बोलना भूल गया था कि वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना अगर चैनल पे पहली बार आए हो, लेकिन अभी मैंने बोल दिया तो डेफिनेटली आप लोग कर दीजिएगा। Thank you so much for watching दोस्तों, thank you so much.